इस प्रकार का एक साइंस कंक्लिव और जिसका शेर्शक कर रहा है कि रास्ट निर्माण में विज्ञान का योगदान तो यह बहुत महत्पून है और खास करके विद्यारतियों के लिए जो विद्यारतिया भी उबरते हुए विज्ञानिक आगे बन सकते हैं उनको उस प्रका मिलती है और विज्ञान के विणा आज एक वी कदम आगे बढ़ना संबभ नहीं है सब चीजें विद्यान के उपर ही अधारित होकर के आगे बढ़ रही हैं तक्षे तक्षे होते हैं लेकिन उन तक्ष्यों को विज्ञान से सिद्ध कर दिया जाया तो उसके प्रिणाम तो दुनिया के बड़े-बड़े देशों ने बातवर्ष के उपर एक शंका पदा करनी शुरू कर दी कि शायद सब बड़ा जो नुक्सान है वो भातवर्ष का होगा लेकिन देश के पधानमंत्री ने अपने वग्यानिकों को बुला करके ये कहा कि एक अच्छी वैक्सिन हम तया करें ताके हम अपको भी बचा सकें, दुनिया को भी बचा सकें, दो वैक्षिन हमने तियार की, और 200 क्रोड वैक्सिन वायल्ज बना करके, न के बल अपने देश में उसको सब लोंग को लगाया गया, बलके दुनिया के और देश, जो इसको नहीं लगवा सकते थे, उन जोड़ा है तो विज्ञान और अनुसंदान इसका बहुत बड़ा महत्व है इसके लिए आज का सेमिनार इसके लिए मुझे शुब काम नहीं है तो मिशन मानना ना मानना विशे नहीं है आखिर एक सामान ने एक प्रक्रिया है कि जो चुनाव आता है तो उसकी तैयारी के लिए हम भी जूटे हैं बाकी पाटियां में जूटी हैं तो एक प्रकार की उसकी तैयारी सौब होगाई देखे कोई किसी प्रकार का तथ्य उसमें नहीं है बलके इन सरपंचों की हमारे जो कोई कलब नहीं चलाएं कि उनके सारे पंड़ों को स्पध किया जाएंगे हां काम करने के लिए पारदर्शिता यह जरूरी है अब मनमर्जी से कोई कुछ भी कराएगा और कुछ भी किसी को देगा किसी से लेगा वो सिस्टम नहीं चलाएंगे यह बहुत बड़ा एक समस्य है कठाई जो जहिल रहे थे उसको पारदर्शिता में किया और जनता इसको समझ चुकिए जनता में इसका स्वागता है